कि पैस्य बाद्चो आज हम भारत के चीनी उध्धुक पर डिस्कस करेंगे here छीनी उध्धुक भारत का है में सब्हुन सारे चीजों से चीनी बनाया जाती है चीनी गन्यें से बैंदों जों कई मीठे बदार्थ कहते हैं जिन से चीरी किन्तों भारत में मुख्य वूर्ण से चीन इक हो गन्ना कि नहीं taken चीन ट्रपेशा लिए खुटारब दिस दोट की ते थित कुझ दो नहीं में जोрокर्ण हों कि निए चीनिमिस रोग है यह आधोनिक भारत की कि देन है उनीश सो इकतर आधेसं भारत में चीनी उद्ध्यों की जो गती थी बहुत धहमी थी 1932 में ब्रिटिश सरकार ने चीनी उद्ध्यों को सरक्ष्ण देने के उद्धेसे से आया चीनी के आयात पर टैक्स लगा दिया अब इससे क्या हुआ कि यह जो सरक्ष्ण था ही 1950 तक जलता रहा इससे भारती जो स्यूगर इंडस्ट्री थी उसको बहुत ज़्यादा बल मिला उसको प्रहुत साहन मिला और 1931 में भारत में चीनी मिलों के संख्या केवली इकतिस थी और यहां पर एक पॉइंट शे तीन टन चीनी का उत्वादन होने लगा उने सुच्छे साथ में चीन मिलों के संख्या 506 हो गई और 282 लाग टन चीनी का उत्वादन हुआ तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि चीनी का उत्वादन निरंतर बढ़ता जा रहा है इस समय भारत में सूती वस्तर उध्योग के बाद यदि कोई दूसरा सबसे बड़ा कृषिय आधारित उध्योग है तो यह हमारा चीनी उध्योगी है भारत का जो गन्ना है गन्ने के उत स्वादन के द्रेश्टी से भारत वेश्व में क्यूबा के बाद दूसरा स्थान रखता है यदि हम गूड शक्कर खांट सारे आधी सब को शैमिल कर दें तो भारत मीठे का सबसे बड़ा वेश्व का सबसे बड़ा उत्वादक राष्ट है यह उध्योग तीन लाफ लोग चीनी उध्योग के स्थानिय गर्म में सबसे अधिक महत्व गन्य का है चीनी के उत्पादन लागत में लगबग 60 प्रतिशत जो वह है वो गन्य पर ही होता है सामाने तक 100 टन गन्य से 10 बार टन चीनी ही प्राप्त होती है अर्थार्थ यह वेट लोसिंग इंडस्ट्री है लगबग यह साथ होने चाहिए अगर काफी दिन तक कटाई होके और गन्य को छोड़ दिया गया तो गन्य खराब हो जाएगा और रस सूख जाएगा भारत में अधिकास्त गन्य है वो बैल गाडियों से या इसी तरह से दोहाया जाता है अर्थाथ 20-25 किलोमेटर से कर रहे हैं तो ज्यादा ज्यादा 70-75 किलोमेटर से दूर चीनी मिलों तक गन्य को नहीं पहुंचाया जा सकता है क्योंकि इससे नहीं तो परिवहन वे अधिक बढ़ जाता है अब चीनी मिले गन्या उत्पादक छित्रों में ही इसलिए स्थापित की जाती है ताकि वेड़ और विदुद्शक्ति जैसे स्त्रोतों से ये मुक्त है अब आता है चीनी उध्धोग का वित्रान चीनी उध्धोग भारत में 90 परदिशत चीनी उत्तरपरदेश, महाराष्ट, बिहार, आंदरपरदेश, तमिलारू, करनाटक में तयार की गुजरात, पंजाब, हरियाना म चीनी का उत्पादन किया जाता है, तो फर्स नमबर आता है उत्तरपरदेश, यहां पर इस राज्जे में सबसे अधिक चीनी मिले हैं, किन्तों उत्तरपरदेश की द्रस्टी से महाराष्ट के बाद ये दूसरे स्थान पर आता है, तो मिले बहुत जादा है, वास्ता में उत्तरपरदेश परंपरागत रूप से चीनी का उत्पादक राज्ये हैं, और महाराष्ट कभी कभी चीनी उत्पादन में इससे आगे निकल जाता है, पिछले कुछ वर्षों में उत्तरपरदेश और महाराष्ट में कम्पिटिशन लगा रहता है, और उत्तरपरदेश मे यहां सबसे अदिक चीनि उत्वादन होता है सभ्से अदिक उत्वादन सहारंपूर मेर्ण मजभफर नगर जि महां? सहारंपूर से गाजियाबाद वर रैन्विय के चीनि में स्थित्र गोर्टपूर वसती ite वर्या सितापूर, होंडा, फैंजावाद, आदी परमुक जिने हैं जहां चीनी का उत्पादन होता है इसके तिक मुरादाबाद, बरेली, विजनोर, शाजापूर भी चीनी उत्पादन के लिए फेमस है नमबर टू आता है महाराष्टा परंपरागत रूप से महाराष्ट, दूसरा बड़ा चीनी उत्पादक राज्य है परंटो कभी-कभी ये प्रथमस्थान भी ले लिए लिए यहां देश की 20% मिले हैं और 32% चीनी तयार की जाती है एहमद रगर यहां का सबसे परमुक जेत रहे हैं यह 11 मिले हैं, अन्य उत्पादक जीले कोलापूर है, पूने, सतारा, तक्षनी सतारा आदी है नेक्स्ट है आंदर पर्देश आंदर पर्देश में चीनी के उत्पादन पूर्वी वे पश्चमी गोदावरी, कृष्णा, विशाकापुन्नम और निजामाबाद वे हैदरावाद जीलों में होता है पिछले कुछ वर्षों में आंदर पर्देश ने चीनी के उत्पादन में उलेखने उनती की है नेक्स्ट आता है करनाटक, यहां बेलगाम, रायचूर, पांडवपूर, समेश्वर्थ, हास्पेट, मुनिराबाद और गुंगावती, यहां पर्मु उत्पादन अच्छिले है नेक्स्ट आ बिहार, बिहार में चंपारन, सारन, मुझफरपूर, दर्भंदा और पटना में भी चीनी का उत्पादन होता है इसके अतिरिक्त तमिल लाडू में भी बहुत सारा चीनी मिले हैं जिसमें कोयमबटू, दक्षने अरकाट और तिरुचरापली आदे पर्मुख है इसके अतिरिक्त पंजाब में होशारपूर, राजपुरा, बुर्दासपुरा, राजस्थान में भुपाल सागर्थी तोड़कट, केशोराय पाटन, मांडेला, पाटन, बुंदी और बारा बासवाड़ा भी पर्मुख उत्पादक जिले हैं गुजरात में, एहनदाबाद वे भावनगर में चीनी का उत्पादन किया जाता है अब चीनी उद्धोक का दक्षिन की और स्थाना द्रन